आज आपके सामनी है क्लास एट इंग्लिस रीडर पोयम अम्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट इस पोयम की राइटर है एलिजबेट बेरेट ब्राउनिंग पोयम के मेन केरेक्टर ग्रेट गोड पैन पोयम को सुरू करने से पहले गोड पैन के बारे में जान लीजिए प्राचीन गिरीब कथाओ के अनुसार पैन जंगल में भेड बकलियों को चराने वाले चरवाहों के देवता हैं साथ ही पहाड़ी इलावकों में प्राकरती और संगीत के ये प्रेमी है और ये निम्प्स यानि अपसराओ के साथ ही है सुरू करते हैं पोयम को जो की इन ही और इनकी नटखट सरारतों के बारे में है यहां पूछा गया है पोईट दुवरा की नदी के पास नीचे इन रीड्स में ग्रेट गोड़् पैन कर किया रहे है वो क्या डूढ रहे हैं तो ये रीड्स देखे क्या होता है रीड्स एक तरीका का लंबा सा पोदा होता है नदी या तलाब के आज़ पास ये देखने को मिलेगा तो यहां पर नदी के पास नीचे इन रीड्स में ग्रेट गोड़् पैन क्या कर रहे हैं वो क्या ढूंड रहे हैं आगे बढ़ते हुए वो हर चीज को फैला रही है तबाही मचा रही है और हरी चीज को तोड रही है स्प्लैसिंग एंड पैलिंग देखिए स्प्लैसिंग मतल होता है अपने पैरों को पानी में चप चप करके मारना पानी में हम पैरों को मारते हैं और पैलिंग है अपने पैरों को इधर उधर चलाना पानी में विट हूफ ओफ ऑफ गोट and breaking the golden lilies afroat with the dragonfly on the river की great gold pen अपने पैरों से देखे हूफ होता है गोट के नीचे वाले पैर के नीचे वाले हिस्सा तो अपने पैरों से वो पानी पर ऐसे छपाक से स्प्लैस कर रहे हैं और पैरों को इधर उधर चला रहे हैं और इनकी हरकतों से वहां की जो लिलीस है जो प्लांट्स है छोट छोटे लिलीस के जो फ्लावर्स है वो तूट कर नीचे पानी में बह रहे हैं और जिनसे डर कर ड्रेगन फ्लाई भी उस रिवर से वहां से भाग रहे हैं मतलब उड़कर निकल रहे हैं कि नीचे तलाब से गहराई से उन्होंने एक रीड को तोड़ दिया, उखाड दिया, किसने ग्रेट गोड पहनने, दा लिंपिड वाटर टर्बली रेन, जो साफ पानी था, अब वो मिट्टी वाले पानी में बदल गया, यानि अब वो पानी मेला हो गया, क्या हुआ कि ग्रेट गोड पहनने, ज उसके साथ मिट्टी भी उखड कर आई, जिसके वजह से वहां का पानी भी मेला हो गया, मिट्टी आगए इसमें, and the broken lilies are dying lay, और उस रीड को उखाडने के चक्कर में, उड़ों ने काफी lilies के flowers को भी तोड दिया, जिसकी वजह से वो गिर कर मर गये, and the dragonfly head flew away, इन से डर कर dragon इंसेक्ट ये उड़ गये, and he bought it out of the river, ये कब हुआ, तब जब उन्होंने नधी से उस रीड को निकाला, नी रीड को निकालते ही, जो पानी था, वो कीचड वाले पानी में बदल गया, लिली इस टूट कर मर गये, dragonfly डर कर उड़ गये, थर्ड पेरग्राफ, high on the sore, set the great good pen, while terribly flower river, की वही पर तलाब के पास, उचे सिखर पर जाकर, great good pen बैट गये, यानि उची चटान पर जाकर, great good pen बैट गये, जब कि उस समय, जब वो वहाँ पर जाकर बैट है, तब भी, उस तलाब का जो पानी है, वो अभी कीचड से भरा था, यानि वो अभी भी म huge एक तरीके का cutting का word है, मतब किसी चीज को जब roughly काटा जाता है, बड़ी तेजी से, तो उसे hacked या hue word से denote करते है, ऐसा great good pen with his hard bleak steel at the patient read, देखिए हाँ पर patient यानि victim read को आ गया है, जिसको अब ये great good pen काट रहे है, यहाँ पर क्या आ गया है, कि बड़ी roughly तरीके से, बड़ी बे read को, उस बेचारी read को काटा, अपनी steel की ओजार से, till there was not a sign of leaf indeed, to prove it fresh from the river, great good pen ने उसे तब तक काटा, जब तक कि उसकी आखरी पत्ती भी ना बची हो, जिससे हमें ये थाबित होता है, कि अब river से निकाला वोग रीड अब fresh नहीं है, मतब उन्होंने हर एक पत्तियों को खा कर दिया, जिससे हम ये थाबित नहीं कर सकते हैं, कि ये fresh था, freshly अभी अभी निकाला गया है, he cut it short, did the great good pen, यानी great good pen ने उसे छोटा काट दिया, how tall it stood in the river, कि वो पहले कितना लंबा हुआ करता था, then paragraph 4, he cut it short, did the great good pen, how tall it stood in the river, point कहती है, कि great good pen ने उसको काट कर छोटा कर दिया, और रिवर में, नधी में, जब खड़ा था, वो पोधा कितना लंबा लग रहा था, लेकिन great good pen ने उसको काट कर छोटा कर दिया, then drew the pitch like the hurt of a man, एक इनसान के दिल की तरह, उन्होंने, जैसे एक इनसान के अंदर दिल होता है, वैसे ही, उस रीड के अंदर का जो पिछ, यानि अंदरुनी हिस्सा, उन्होंने बाहर निकाला, कि उसको निकाल कर, उसके बाहर के सारे हिस्से को साफ करकर, उसमें उस बेचारे अंदर को, उस रीड को अंदर से खोकला कर दिया, और उसमें holes बना दिये, और river के पास बैट कर, वो उसमें holes बना दिये, और इस तरीके से, ग्रेट गोड पैन हसने लगे, वो नधी के पास बैट कर, हस रहे थे, यह सोच रहे थे, कि यही वो तरीका है, जब देवताओं ने संगीत की शुरुआत की, इसी तरीके से, देवताओं ने संगीत की शुरुआत की, और इस संगीत को बनाने में वो सफल हुए थे, फिर अपने मूँ से, उन होल में, जो ग्रेट गोड पैन ने बनाई थे, उन होल में अपने माउथ को लगा कर, बड़ी ही जोड से, उन्होंने उसमें फूक मारी, ठीक है, नेक्ट पैरग्राफ, पैरग्राफ नमबर 6, स्वीट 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 ओ पैन, पाइरेसिंग स्वीट बाइदर रिवर, ब्लाइंड स्वीट ओ ग्रेट गोड पैन, यहां पर 6 पैरग्राफ में गोड पैन ने जब उस फ्लूट को बजाया, यानि उन्होंने उस रीड से जब एक फ्रूट बासुरी बनाई और उसमें अपनी फूप मारकर उसको बजाया, तो उसका संगीत के बारे में बताए गया है, कि वह संगीत कैसा था, स्वीट स्वीट स्वीट, यानि बहुत ही मधूर संगीत था, पाइरेसिंग स्वीट बाइदी रिवर, यानि भो थी स उन्दर संगीत, जो रिवर के पास बज रहा था, ब्लाइंडिंग स्वीट, ओ ग्रेट गोड़ पैन, कि ऐसा इतना मधूर संगीत कि कोई भी इसमें खो जाया, और उसको पता ही ने चली, कि उसे करना क्या है, यानि वो बिल्कुल अंदा हो जाए, मत्म मध्होस हो जाए, बूल गया, वो भी ढला नहीं, और लिलीज रिवाइवड, जो लिलीज के जो पोधे थे, वो मर चुके थे, अब वो वापस जीवित हो उठे, उस संगीत को सुनकर, और ड्रेगन फ्लाई, जो डर कर भाग गए थे, वो भी संगीत सुनकर वापस तलाम में लोट आए, नेक्स्ट पेरग्राफ, येट हाफ अब बीष्ट इन दे ग्रेट गोठ पेन, तो लाफ एस ही, सिट बाइदा रिवर्, हाला कि ग्रेट गोठ पेन, आधे बीष्ट हैं, आधे बीष्ट का मतलब आधे जानवर हैं, क्योंकि उनके उपर का हिस्सा, एक इन्सान का हैं, और इसलिए इनको half beast कहा गया है हाला कि great good pen एक half beast है to laugh as he sit by the river और नदी के पास बैठ कर हस भी रही है making a point out of a man कि एक इनसान को मतलब एक point के रूप में man जो है वो एक point के रूप में अपनी कुछ बाते कह रहे हैं क्या कह रहे हैं the true good strive for the cost and pain for the reed which grows never more again as a reed with reed in the river की इसमें का गया है the true good strive for the cost and pain दी कि असली भगवान वो होता है जो किसी के दर्द को महसूस दर्द और उसकी कीमत को महसूस करे for the reed which grows never more again की असली भगवान उस reed की उन reed की को समझेगा उनके दर्द को महसूस करेगा जो अब फिर वहाँ पर नहीं उगने वाले ऐसा reed with the reeds in the river जो reeds उन्होंने उन reeds के बीच से निकाले थे नधी के पास से तो अब साइद वहाँ पर नहीं उगेंगे उन्होंने चाहिए एक मदूर संगी थी क्योंना बनाया हो लेकिन उन्होंने प्राकरती को बहुत बड़ा नुकसान पहुचाया है तो यहाँ पर इस पोयम का पोयम खतम होती है पोयम कैसी लगे इस बारे में कमेंट बली करो जुरू बताए वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जुरू करना हम मिलते हैं कोस्तनासर में जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा बाई बाई